1990 की बात करें तो इंडिया's GDP was almost equal to China 1990 में चाइना ने World Trade Organization को जोइन कर लिया और 1990 में ही चाइना gave an open access to FDI यानी Foreign Direct Investment जिसका रिजल्ट आप 2023 के डेटा में देख सकते है चाइना's GDP इंडिया से लगबग 5 गुना है सिर्फ 3 decades में चाइना इतना grow कर लेगा इसका किसी को आइडिया नहीं था वैसे तो इंडिया और चाइना दोनों ही ancient civilizations है एक टाइम था जब दोनों देशों का GDP से और World Economic 50% हुआ करता था दोनों कंट्रीज के trade license काफी अच्छे थे बुद्धीश टीचिंग लेने चाइना के लोग इंडिया आते थे तो फिर ऐसा क्या कारण बना की इंडिया चाइना के रिलेशन्स खराब होने लगे वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब करना ना बोले आते हैं अपने question पर इंडिया चाइना के रिलेशन्स खराब होने का main reason क्या था दा answer is very simple चाइना उस पॉलिसी और इंपेरिलिजम 1961 में जब चाइना ने तिबबत पर हमला कर तिबबत कबजा लिया इंडिया ने इस वोर में तिबबत का फेवर्ट किया और दलाई लामा को बारत की citizenship दे दी जिससे इंडिया चाइना के रिलेशन में food पढ़नी शुरू हो गई 1962 में चाइना did the same with इंडिया 1962 में हम चाइना के troops को नहीं रोक पए और भारत के आकसाई चीन पर चाइना ने कबजा कर लिया 1962 वोर में exactly क्या हुआ था किसी और दिन डिटिल में समझते है हमने अपनी फर्स वीडियो में भी चाइना तिबद डिस्प्यूट के बारे में बात की है आप वो वीडियो भी देख सकते है इंडिया ने दोनों देशों के रिलेशन को काफी हद तक stable रखने की कोशिस की लेकिं दिसंबा 2022 के तवांग इंसिडेंट ने बता दिया कि चाइना नोर्मले सी चाता ही नहीं है अरुनाचल पर देश के तवांग में भारत ने जो अग्रेसन दिखाया उसकी चर्चा दुनिया बर में हुई चाइना ने बारत की तरफ से ऐसे रस्पॉंस की उमीद नहीं की थी विदिन मिनट्स आर एर फोर्स वोज अक्टिवेटेड और ग्राउंड पे हमारे जवांग ने चाइनिस इंटूडर को मुँ तोड़ जवाब दिया अब समझते हैं उन की फैक्टर्स को जिस वज़ए से चाइना इंडिया से डरता है अपनी फोर्ण पोलिसी के चलते चाइना ने अपनी इमेज को काफी नुकसान पुचाया है ताइवान को लेका चाइना का जो स्टैंस है उससे चाइना में आने वाले इंवेस्टमेंट्स पर सीधा असर पड़ा है रसिया यूकरेन वोर के बाद से इंवेस्टर्स इतना तो समझ चुके है कि चाइना में भी रसिया जैसे सरकम्स्टैंसिस की डेट हो सकते है US तो खुलके अपनी companies को कह चुका है कि वो अपनी production को बाकी देशों में shift करें वहीं इंडिया के पास एक बहुत ही बड़ी educated population है cheap labor और better English skills के साथ भारत एक ideal location बन जाता है investments के लिए India is the fastest growing economy जिसका असर आपको foreign investments में दिख जाएगा Apple ने already अपनी manufacturing unit इंडिया में setup कर ली है Tesla भी बहुत जल्द आपको इंडिया में दिखेगी इंडिया बहुत speed से foreign investments को attract कर रहा है जो कि चाइना के लिए एक nightmare से कम नहीं है चाइना को लेकर इंडिया की policy बिल्कुल clear है कि हम चाइना को अपने massive market का access नहीं देंगे जो कि चाइना का सबसे बड़ा डर है आने वाले decades में केवल तीन देश स्टेंड करेंगे US, China और इंडिया केवल तीन economy powers होगी बाकी सबी देश including Japan, Germany, France सबी बहुत पीछे रह जाएंगे चाइना ने US और इंडिया दोनों को ही अपने against किया हुआ है चाइना अच्छे से जानता है कि US, इंडिया टाइस उसके लिए कितने खतरनाक हो सकते हैं Quad group is another major region for China's fear Quad group की military exercise को लेकर चाइना की बे-चैनी साफ दिखती है चाइना अपनी spying ships के साथ कहीं बार Indian Ocean region में पाया गया है USA sponsored India Middle East Europe economic corridor चाइना के belt and road initiative को पूरी तरह destroy कर देगा IMEC basically एक trading route है जो Middle East होते हुए इंडिया को यूरोप से connect करेगा बनने के बाद ये दुनिया का सबसे बड़ा economic corridor होने वाला है तो US, इंडिया टाइस तो future में grow ही करेंगे जो की चाइना के लिए एक बड़ा डर है और experience है which matters a lot US, France, Australia और लगबग हर country के साथ हम military exercise करते है which keep our military updated and ready to fight weapons की बात करें तो we have state of the art weaponry system Philippines चाइना का एक rival country है और Philippines को ब्रहमो नेवल बर्जन बेज़ कर हमने चाइना को एक clear cut message दिया है इंडिया की चाइना killer missile यानी की अगनी 5 की टेस्टिंग के बाद चाइना ने UN में खुब हला मचाया चाइना की एक बड़ी weakness है मलाका स्ट्रेट यहां से चाइना की maximum ships निकलती है in a war like scenario इंडिया can jog the मलाका स्ट्रेट जिससे हम चाइना की supply chain को cut कर सकते हैं और हम इसका demo 1970 इंडो पाकिस्तान war में दे चुके है so Indian military is another cause for China's fear China ने अपनी development की नीव रखी है at the cost of human rights और हमने democratic value के साथ आगे बढ़ने की ठानी है मेरे तरब से यही अपील है कि आप सभी बारत की development में अपनी हिस्सेदारी दे बारत को एक strong और prosperous nation बनाने का commitment ले आपका क्या मानना है लिखेगे comments में और अगर आपको हमारी videos पसंदा रही है तो like share करे आप में से 90% लोग subscribe नहीं करते हैं तो please channel को subscribe करना ना भूले मिलते हैं एक और सांदार वीडियो के साथ धन्यवाद